नमस्कार, मैं प्रीति पूजा अपने चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे काबुली चना पुलाव। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और आसानी से बन भी जाता है। इसे आप लंच या डिनर में सर्व कर सकते हो। लंच बॉक्स के लिए भी ये एक बेस्ट ऑप्शन है। आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप बासमती राइस लिया है। आप इसे किसी भी राइस में बना सकते हो। एक कप उबला हुआ काबुली चना लिया है। जिस तरह से आप छोले बनाने के लिए काबुली चने को उबालते हो, उसी तरह से उबाल कर ले लेना है। कुछ खड़े मसाले लिए हैं, एक बड़ी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का, आठ से दस काली मिर्च, आधा टुकड़ा चक्रफूल, चार लौंग, दो इलायची और दो साबुत लाल मिर्च। इसके साथ ही साथ मैंने दो मीडियम साइज के प्याज को स्लाइस में काट लिया है। पुलाव बनाने के लिए आप प्याज को स्लाइस में ही काटें। दो हरी मिर्च को बीच से चीरा लगाकर इस तरह से काट लिया है और एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर मिर्च की मात्रा आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर लें। सबसे पहले चावल को धो लेते हैं। तो तीन चार बार पानी बदलते हुए इसे अच्छी तरह से धो लेंगे। और अब इसे मैंने धो लिया है, इसे साइड में रख देते हैं। पानी में भिगा कर रखने की ज़रूरत नहीं है। मीडियम फ्लेम पर मैंने कढ़ाई गरम कर ली है। इसमें तीन बड़े चम्मच देसी घी डाल देंगे। देसी घी में ये पुलाव ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है और इसकी खुशबू भी बहुत ही अच्छी आती है, पर इसे तेल में भी बनाया जा सकता है। घी गरम हो चुका है, फ्लेम को लो कर लेंगे। इसमें एक टीस्पून जीरा डाल देते हैं और जैसे ही जीरा चटकने लग जाए बाकी के सारे खड़े मसाले भी डालकर एक बार चला देंगे। अब इसमें प्याज डालकर भून लेंगे। बीच बीच में चलाते हुए इसे हम लाइट ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो जब तक प्याज भूनता है हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक छोटी बाउल में मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अब इसमें हम कुछ पाउडर मसाले भी ऐड कर देंगे। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, आधा टीस्पून तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर तीखा नहीं होता, ये हमारे पुलाव को एक बढ़िया सा कलर देगा, इसलिए मैंने इसे भी ऐड किया है। आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर। अगर आप खड़े गरम मसाले का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो एक टीस्पून गरम मसाला ऐड करें। हल्का सा पानी डाल देते हैं। मिक्स करके पेस्ट तैयार कर लेंगे।
और अब प्याज भी अच्छी तरह से भूनकर लाइट ब्राउन हो चुका है। तो अब इसमें हम हरी मिर्च और मसाले जो हमने तैयार किए थे वो डाल देते हैं। मिक्स करते हुए भून लेंगे। इसे हमें मसालों के अच्छी तरह से भूनकर तेल छोड़ने तक भून लेना है। और अब दो मिनट तक भूनने के बाद मसाले अच्छी तरह से भूनकर तेल छोड़ने लग गए हैं। तो अब इसमें हम काबुली चना डाल देते हैं। मिक्स करते हुए मसालों के साथ कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे। स्वादानुसार नमक भी इसी स्टेज पर मैंने इसमें डाल दिया है। मिक्स करते हुए चला देंगे। इस पुलाव में हम ठंडे पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो डेढ़ कप चावल के हिसाब से मैंने तीन कप पानी गर्म होने रख दिया है। और अब इसमें हम चावल डाल देते हैं। मिक्स करते हुए चला देंगे। चावल को सारे मसालों और काबुली चने के साथ दो तीन मिनट तक भून लेंगे, जब तक कि इससे चिट चिट की आवाज़ ना आने लग जाए। और अब चावल से चिट चिट की आवाज़ आने लग गई है। तो अब इसमें हम गर्म पानी डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। काबुली चना या छोले पुलाव बना रहे हैं तो एक टीस्पून इसमें हम चना मसाला या छोले मसाला भी डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ढककर इसे दस मिनट तक पका लेंगे। तो पहले इसे मैंने पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर और बाद में पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर पका लिया है। और अब ढक्कन खोलकर देख लेते हैं। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। एक बार चला कर देख लेते हैं। पूरा पानी अच्छी तरह से सूख चुका है और चावल भी पक चुके हैं। एक बार चेक करके देख लेते हैं। चावल बहुत ही अच्छी तरह से पक चुका है। फ्लेम को ऑफ करके बारीक कटी हरी धनिया की पत्तियां डाल देंगे। ढककर इसे दस मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि पुलाव अच्छी तरह से सेट हो जाए। और अब दस मिनट के बाद इसे मैंने ढक्कन खोलकर एक बार अच्छी तरह से मिक्स करते हुए चला दिया है। बहुत ही स्वादिष्ट एकदम खिला खिला पुलाव बनकर तैयार हुआ है। सारे चावल के दाने एकदम अलग अलग हैं, बिल्कुल भी एक दूसरे से चिपक नहीं रहे। इसे सर्व कर लेते हैं। इतना पुलाव आप घर के तीन से चार लोगों को आराम से सर्व कर सकते हो। इसे मैंने आज स्लाइस में कटे हुए प्याज और बूंदी के रायते के साथ सर्व किया है। आप भी इसे बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करें। काबुली चने प्रोटीन का एक बहुत ही बढ़िया स्रोत होते हैं, तो ये प्रोटीन रिच पुलाव आपको भी बहुत पसंद आएगा। आज की ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक यानी कि थम्स अप के बटन पर क्लिक कर दें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कर दें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए।
इस रेसिपी को लास्ट तक देखने और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ मेरे channel cooking with Preeti Puja पर।